अब ये डायन की बच्ची बाद आने वादी तो है नहीं इसलिए और जब पब्लिक को पता चला कि धिंचक पुझा ने एक नया अजाब नाजिल किया है तो कती गांड से पागल हो गए सब के सब और ये रियक्शन दाउन सबका दिलो का शूTr gotta अब मुझऺ तो लग रहा है कि ये इस गाने का प्रोमो है अब यासलिया अब तो पर नाजिल होगा तो इसलिए यह इए देख लेते हैं तो मरना नहीं है लाइक करना वीडियो को और शेयर भी कर देना और भ이 मेरे पहले वीडियो पर 14 वीज और दूसरी वीडियो पर साथ वीज हैं तो क्या कर रहे हो यह जो भी देख रहो सब्सक्राइब कर जाया करो पेसे दोरी नहीं लगते हैं पेसे लगते हैं तो बताओ मुझसे ले लेना जब मैं अमीर बन जाओंगा तो ठीक है नहीं तो अब इस वीडियो को लाइक कर देना और पहली वीडियो तो शेयर भी कर सकते हो तुम लोग क्योंके उसमें मैंने एक भी गाली ने बकी तो वो गाली है मेरे लिए मेरे साथ जिस जिस ने ये चीज नोड किये तो उसके लिए पहले तालिया एक बर फिर से गर की दिखा एक बर फिर से वन लास्ट टाइम ये डान लिप्स्टिक खारी है अबनी सच मुच मैं अब या तो मुझे बात समझा दो या तो या मुझे पांसी दे दो अब इससे स्कूटर चलाते हुए हराम खुरों की तरह कौन हसता है या यह हसती है सिर्फ और हसरी है तो भई क्यों क्यों भाई क्यों क्या वजाए अब इतने वी क्या मज़े आ रहे हैं तुझे स्कूटर पर वेट के जों हमें नहीं आते और सिर्फ तुझे आ रहे हूर अमें दिखाई भी नहीं देरे भई और फिर हसे ही जा रही है हसी ही चली जा रही है वह अब इसके हसी है अब इसके हसी के पीछ है ना दो वजाए हो सकती है पहली तो यह कि इसका केमरा में जो है वो इसे अपना हिला हिला की दिखा रहा है और यह हसे जा रही है और दूसरी वजा यह हो सकती है कि यह अपने जहन अब लिरिक्स पे तो मैं आना ही नहीं चाहता था या लेकिन कैसे इग्णोर कर सकते हैं वही तो है सबसे में चीज क्योंकि यह लेकर बेट जाती है तो बेटी जाती है फिर एक चीज को कोपी पेस्ट कोपी पेस्ट करती रहती है सब्सक्राइब करते हैं अब सब्सक्राइब करते हैं इसको देखके ना मुझे लगा यार मैं लिख दूँ और मैंने लिख दिया भई अब जितना हुशा का यार मैंने रिकोर्ड कर लिया अब मैंसे जादा नहीं होते है रैसु जलु काम इसी के बसकी बात है अब पहली बात तो यार के कोई स्कूटर चलाते हुए ऐसे बिलावजा उपन नीचे देखे गानी और इसने भी ऐसे भी बिलावजा नहीं देखा क्यारी कोई बिलावजा काम करती नहीं या तो हम लोगों को टोर्चर करने के लिए वीडियो बनाती है और इसने उपपर इ अब इतनी मरी हुए आलत मा कौन गाता है यार जब नहीं है हालत गाने वाली तो जागे मरो ना यार घर पे लेकिन नहीं गाएंगे हम तो तो फिर गाओ और इतनी मरी हुए आवाज में गारी है न ये जैसे इसके आज पास दस बारा लोग अपना आथ में लेके खड़े हुए जहां ये चुप हुई वहीं इसके मुह में दे देंगे तो भाई इस कंडिशन में तो किसी को भी डर लगेगा अब यार ये जो इन गंदा सा इशारा किया न तो ये हुआ यूँ के जो केमरा में इतनी देर से लगा हुआ था न अपनी कोशिशों में और इसे गंदे गंदे इशारे कर रहा था तो उसकी मेनत रंग ले ही आई और इसने बोल ही दिया चल चलें अब इस वीडियो के बारे में कुछ और जादा हो नहीं सकता क्यूंगे ये वीडियो खुलेक रोस्ट है भई तो अब जब कभी मुझे किसी चीज का रोस्ट करना हुआ करेगा ना तो बस मैं यही गाना लगा दिया करूंगा और मैंने कुछ वीडियो के साथ ऐसा किया भी यह बई देखो अब जिन चरिन पर इनको वाई यह वीडियो पसंद आये ना तो या लाइक करना शेयर करना और सब्सक्राइब कर देना और गर्मी हद से जादा बढ़ गई है अब तो अब जाना ही पड़ेगा और कोई तीन साड़े तीन का टाइम हो रहा है तो जरूरत में सूस हो रही है तो अब मैं जा रहूं भई सोने ही तो अब यार बाए